हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 5 अप्रैल 2019 और यह हमारी 120वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, बेल आइकन में एक क्वेश्चन दिया गया है। दोस्तों, ये क्वेश्चन आप ज़रूर सॉल्व करें। ये प्रीवियस डे का एक क्वेश्चन है, तो आपको इन क्वेश्चंस के बारे में याद रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये क्वेश्चन हमने इसलिए ऐड किया है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में भारतीय वायुसेना ने किस नदी पर सबसे लंबा सस्पेंशन ब्रिज बनाया है? तो इसका सही ऑप्शन है सिंधु नदी। हाल ही में भारतीय सेना ने सिंधु नदी पर सबसे लंबा सस्पेंशन ब्रिज बनाया है। इस ब्रिज को मात्र 40 दिन में जम्मू कश्मीर के लेह में बनाया गया है। इस ब्रिज की लंबाई 260 फीट है। इसका नाम मैत्री ब्रिज रखा गया है। इसका उद्गम स्थल तिब्बत के मानसरोवर के पास सिन का बाब नामक जलधारा से हुआ है। सिंधु नदी की लंबाई 2880 किलोमीटर है और यह भारत पाक से बहती हुई अरब सागर की खाड़ी में जाकर मिलती है। तो इतना आपको सिंधु नदी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के 3 जिलों को A F S P A से हटाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश। हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के 3 जिलों को A F S P A से हटाया गया है। आपको बता दें, अरुणाचल प्रदेश के 9 जिलों में यह लागू था और अब हाल ही में 3 जिलों से हटाया गया है। दोस्तों, अब ये A F S P A क्या है, आपको इसके बारे में बता दें। यह एक अधिनियम है और इसका उपयोग अशांत क्षेत्रों में किया जाता है। आपको बता दें, अरुणाचल प्रदेश में यह उन्नीस सौ अंठावन से लागू किया गया था और इस अधिनियम के तहत अशांत, अशांत क्षेत्रों में सेना लोगों की रक्षा के हित में गोलीबारी कर सकती है। दोस्तों, अब बात आई है अरुणाचल प्रदेश की, तो मैप में आपको अरुणाचल प्रदेश के बारे में बता दें। मैप में ये जगह है अरुणाचल प्रदेश को दर्शाती है। अरुणाचल प्रदेश की स्थापना 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी में की गई थी। गवर्नर हैं वी डी मिश्रा। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू और अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर। तो इतना आपको अरुणाचल प्रदेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आई स्टेट ऑफ ग्लोबल एयर 2019 की रिपोर्ट अनुसार विश्व भर में वायु प्रदूषण से कितनी मौतें हुई हैं? तो इसका सही ऑप्शन है 5 मिलियन। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार 5 मिलियन मौतें प्रदूषण के कारण हुई हैं। सिर्फ भारत और चीन में आधी मौतें हुई हैं। भारत में 12 लाख लोगों की मौत वायु प्रदूषण से हुई है। आपको बता दें, यह रिपोर्ट हेल्थ इफेक्ट इंस्टीट्यूट यानी एच ई और institute for health metrics and evaluation यानी IMHE द्वारा जारी की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जायद मेडल से सम्मानित करेगा? तो इसका सही ऑप्शन है यूएई। यूएई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जायद मेडल से सम्मानित करेगा। यह मेडल भारत और यूएई के बीच मजबूत संबंध बनाने के लिए दिया जा रहा है। यह मेडल यूएई द्वारा राष्ट्रपति या राष्ट्र प्रमुखों को दिया जाता है। दोस्तों अब बात आई है यूएई की, तो मैप में आपको इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है यूएई को दर्शाती है। यूएई की राजधानी है अबू धाबी, करेंसी है दिरहम और यूएई के राष्ट्रपति हैं खलीफा बिन जयाद अल नाहयान। तो इतना आपको यूएई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत किस देश में कृषि संस्थान की स्थापना करेगा? तो इसका सही ऑप्शन है मलावी। हाल ही में भारत मलावी देश में एक कृषि संस्थान की स्थापना करेगा। हाल ही में विदेश मंत्रालय और national bank for agriculture and rural development council sorry consultancy service के साथ समझौता हस्ताक्षर किए हैं। अब दोस्तों बात आई है मलावी की, तो आपको मलावी के बारे में बता दें। मैप में ये जगह है मलावी को दर्शाती है। मलावी की राजधानी है लिलोंगवे और मलावी की करेंसी है क्वाचा। मलावी के प्रेसिडेंट हैं पीटर मुथारिका। तो इतना आपको मलावी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीएल की पहली टीम कौन सी है जिसने सबसे पहले 100 मैच जीते हैं? तो इसका सही ऑप्शन है मुंबई इंडियंस। आईपीएल की मुंबई इंडियंस ऐसी पहली टीम है जिसने सबसे पहले 100 मैच जीते हैं। इस टीम ने आईपीएल इतिहास में 100 मैच जीतकर इतिहास रचा है। ऐसा करने वाली यह आईपीएल की पहली टीम है। आपको बता दें मुंबई 3 बार आईपीएल विजेता भी रह चुकी है। दोस्तों अब बात आई है आईपीएल की, तो आपको इसके बारे में बता दें। आईपीएल का full form Indian Premier League होता है। इसकी स्थापना 2008 में की गई थी। आईपीएल में कुल 8 टीमें खेलती हैं और एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, यह बीसीसीआई के अधीन है। हाल ही में किस भारतीय का स्टैचू मैडम तुसाद म्यूजियम में लगाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है करण जौहर। हाल ही में करण जौहर का wax statue Madame Tussauds museum में लगाया गया है। करण जौहर का यह स्टैचू सिंगापुर में लगाया गया है। यह पहले भारतीय फिल्म मेकर हैं जिनका यह स्टैचू मैडम तुसाद म्यूजियम में लगाया गया है। दोस्तों आपको बता दें, इससे पहले हाल ही में दीपिका पादुकोण का भी स्टैचू लगाया गया है।
और एक इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, प्रियंका चोपड़ा के सबसे ज़्यादा चार वैक्स स्टैचू हैं मैडम तुसाद म्यूजियम में। तो दोस्तों इतना आपको इन दोनों हीरोइंस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रदेश में कितनी स्टेशनों को इको स्मार्ट स्टेशन बनाया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है ग्यारह। हाल ही में Madhya Pradesh में ग्यारह स्टेशनों को इको स्मार्ट स्टेशन बनाया जाएगा। जबलपुर रेल मंडल की ग्यारह स्टेशन, इनका नाम है सागर, दमोह, जबलपुर, पिपरिया, गड़रवारा, नरसिंहपुर, मदन महल, कटनी, मुड़वारा, मैहर, सतना और रीवा। इन स्टेशनों को इको स्मार्ट स्टेशन बनाया जाएगा Madhya Pradesh में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आई लिंक्डइन की टॉप 25 पसंदीदा कंपनियों में से कौन सी कंपनी पहले स्थान पर है? तो इसका सही ऑप्शन है flipkart. flipkart लिंक्डइन की 25 पसंदीदा कंपनियों में पहले स्थान पर है। लिंक्डइन के अनुसार flipkart भारत में नौकरी पाने के लिहाज से सबसे पसंदीदा कंपनी है। इस लिस्ट में अमेजॉन दूसरे और ओयो तीसरे नंबर पर है। आपको बता दें पेटीएम और ऊबर फोर्थ और फिफ्थ स्थान पर हैं। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, इससे पहले इसमें पहली बार स्विगी और जोमेटो को भी शामिल किया गया है। दोस्तों अब बात आई है flipkart की, तो आपको इसके बारे में बता दें flipkart की स्थापना 2007 में की गई थी। हेडक्वार्टर बेंगलुरु भारत में है। flipkart के फाउंडर हैं सचिन बंसल और बिन्नी बंसल और flipkart के सीईओ हैं कल्याण कृष्णमूर्ति। तो इतना आपको flipkart के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh समारोह कहाँ मनाया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है दिल्ली। Madhya Pradesh समारोह दिल्ली में मनाया जाता है। दोस्तों कुछ और इम्पोर्टेंट जो समारोह हैं उनके बारे में भी बता दें। ओरछा समारोह टीकमगढ़ में मनाया जाता है, पद्माकर समारोह सागर में मनाया जाता है और माखनलाल चतुर्वेदी और ध्रुपद समारोह ये दोनों भोपाल में मनाए जाते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम में हाल ही में पूछा गया है कि Madhya Pradesh समारोह कहाँ मनाया जाता है। तो आप इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं कि Madhya Pradesh का दिल्ली में कैसे मनाया जाता है। तो इसका सही ऑप्शन है दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में गुडविल चोटी किस पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है? तो इसका सही ऑप्शन है, यहाँ ऑप्शन दिया नहीं है, इसका सही ऑप्शन है विंध्याचल पर्वत। गुडविल चोटी विंध्याचल पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है। आपको बता दें दोस्तों धूपगढ़ सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी है। तो दोस्तों इन दोनों के बारे में आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्मृति भंडारण का सही क्रम बताओ। तो इसका सही ऑप्शन है के बी, एम बी और जी बी। ये स्मृति भंडारण का सबसे सही क्रम है। के बी का फुल फॉर्म किलोबाइट होता है, एम बी का फुल फॉर्म मेगाबाइट होता है और जी बी का फुल फॉर्म गीगाबाइट होता है। दोस्तों आपको बता दें एक और है टेराबाइट, यह सबसे बड़ी श्रेणी है। दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें, एक हज़ार चौबीस के बी से मिलकर एक एम बी बनता है और यही क्रम आगे तक चलता है।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर MADHYAPRADESH और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। दोस्तों बेल आइकन में हमने एक क्वेश्चन दिया है तो वो भी आपको सॉल्व करना है, उसका आंसर आपको टिक करके देना है। तो आज के लिए बस इतना ही। Have a nice day.